arpaa radio से सुनिए कार्यक्रम चिंतन मनन।
अपमान और सम्मान। एक महाशय अपनी कार चलाते समय उसमें किसी दूसरे अकेले व्यक्ति को कभी पीछे की सीट पर न बैठने देकर सदा आगे की सीट पर अपने साथ ही बैठने का आग्रह केवल इसलिए करते हैं कि यदि वो व्यक्ति पीछे बैठ गया तो लोग उन महाशय को ड्राइवर समझ बैठेंगे। वे इस कुंठा के शिकार हैं कि यदि उन्होंने कार में अन्य के रहते हुए आगे की सीट पर अकेले बैठकर ड्राइविंग की तो उनका अपमान हो जाएगा। एक साहब अपने समवयस्क सहकर्मी से सदैव अपेक्षा करते हैं कि पहले वही उनसे नमस्ते किया करें। यदि संयोगवश कभी वह ऐसा नहीं कर पाता है तो साहब को लगता है कि उसने उनका अपमान कर दिया। एक आदेश मास्टर हैं जो अपने चारों ओर के हर प्राणी को अपनी एक एक इच्छा के अनुसार चलाना चाहते हैं। यदि उनके इर्द गिर्द का कोई व्यक्ति उनकी किसी इच्छा को पूरी नहीं कर पाता है तो वे उसे अपनी बेइज्जती मानते हुए भड़क उठते हैं। इन उदाहरणों को बताने का मकसद ये है कि लोगों को अपमान के बारे में काफ़ी गलत फहमी रहती है। अपमान वस्तुतः बहुत हद तक हीनता की भाव ग्रंथि वाले व्यक्तियों को अधिक लगता है। इन आदमियों के जीवन में उनकी महत्वाकांक्षाओं के अनुरूप सच्चा सम्मान नहीं मिल पाता है। अर्थात जो वास्तविक सम्मान पाने की दृष्टि से भूखे रह जाते हैं, उन्हें हर छोटी छोटी बात में अपना अपमान होता हुआ दिखता है। क्योंकि नेताओं को अन्यथा काफ़ी सम्मान मिलता रहता है, इसलिए वे अपमान की बिल्कुल परवाह नहीं करते। एक बार अपनी संस्था के सबसे बड़े पदाधिकारी एक बहुत बड़े नेता की अगवानी करने की नीयत से बिना बुलाए हवाई अड्डे पर जा पहुँचे। जब उन्हें वहाँ नेताजी से मिलने का मौका नहीं दिया गया तो वे बौखला गए और जगह जगह अपनी उस तथाकथित अपमान का रोना रोने लगे। अखबारों में भी निकलवा मारा कि वे खदेड़ दिए गए। तथ्यात्मकता के नाम पर यह अपमान नहीं था, यह सम्मान की भूख में अपमान को ज़बरदस्ती गले लगा लेना था। अपमान करने के पीछे भी प्रायः विशेष भाव ग्रंथि काम करती है। दूसरों का अपमान ऐसा व्यक्ति ज़्यादा किया करता है जिसका खुद का अपमान होता रहता है। उसका मन इसका बदला लेता है। एक पति महोदय घर में डांट खाकर कार्यालय पहुँचते ही दूसरों को डांटने लगते हैं। यदि आपका कोई अपमान करता है तो आपके भी मन में उसके लिए अपमान की भावना घर करने लगती है। इसलिए यदि आपको अन्यों से सम्मान पाना है तो उनका सम्मान ही कीजिए, अपमान नहीं।
सम्मान बड़ों मात्र को नहीं, छोटों को भी दिया जाना ज़रूरी होता है। उसे हम स्नेह के साथ दे सकते हैं। दूसरी ओर, किसी बड़े को सम्मान देने के लिए झुकना या पैर छूना ज़रूरी नहीं है। यद्यपि सांस्कृतिक परंपराओं और शिष्टाचार का कम महत्व नहीं होता, पर यह मानकर मत चलिए कि आपके पैर छूने वाला व्यक्ति उस समय आपको अपने मन में गाली नहीं दे सकता। किसी के प्रति सम्मान या अपमान अपने सच्चे रूप में बाहर की तुलना में मन के भीतर अधिक रहता है।
ये थी डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा की प्रस्तुति, उनकी पुस्तक सफलता के रहस्य से arpaa radio के लिए।